Hello everyone, welcome to our PARIKSHA गाँव। NCERT mathematics class tenth के chapter two polynomial it means बहुपद की Exercise 2.2 के फर्स्ट Question में हमने थ्री पार्ट्स को सॉल्व कर लिया है। आज हम फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ पार्ट को सॉल्व करने वाले हैं। इन पार्ट्स को अटेम्प्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल PARIKSHA गाँव को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि शेयर करना आपका बनता है। ओके, तो आते हैं अपनी क्लास की ओर। Exercise 2.2 का फर्स्ट Question हमारा क्या कह रहा था, एक बार हम फिर से पढ़ लेते हैं कि निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक हमें यहाँ पे क्या करने थे, ज्ञात करने थे, और शून्यकों तथा इनके गुणांकों के बीच में जो संबंध हमारा आता है उसकी सत्यता की जांच भी करनी थी। इसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पार्ट को हमने सॉल्व कर लिया था। आज हम लेते हैं फोर्थ पार्ट को। फोर्थ पार्ट हमारा क्या कह रहा है कि फोर you square plus का एट यू, ये हमारा दिया गया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, कॉमन लेंगे, ठीक है ना। इसमें हम स्प्लिट नहीं करेंगे, इसमें हम एट यू को तोड़ेंगे नहीं, क्योंकि यहाँ वाला भाग हमारा क्या है, प्लस का आप ज़ीरो कह सकते हो। अगर आप इसको तोड़ोगे भी दो पार्ट में तो उसका गुणा करने पर zero into four u square के बराबर आ जाएगा, it means zero के बराबर आ जाएगा, तो कोई मतलब नहीं हुआ। यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें कॉमन वहाँ पे भी लेना पड़ता था तोड़ने पर भी, यहाँ पे हम डायरेक्ट कॉमन लेंगे। Four u square plus eight u में हमारा कॉमन क्या आएगा, तो आप कहोगे फोर यू आएगा। फोर यू जब आप कॉमन ले लोगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, केवल यू बचेगा, ठीक है ना। और प्लस का क्या हो जाएगा, यहाँ पे यू चला गया और एट में से फोर चला गया तो टू बचा, ठीक है ना। ये हमारा क्या आ गया, पी ऑफ एक्स आ गया, एक POLINOMIAL का दो भागों में तोड़कर हम ले आए। अब हमें इसके शून्यक ज्ञात करने हैं। शून्यक ज्ञात करने के लिए इसको हमें ज़ीरो के बराबर लाना पड़ेगा। तो इस प्रकार से आपका फोर you भी आपका ज़ीरो के बराबर आ जाएगा और you plus two भी आपका ज़ीरो के बराबर आ जाएगा। यहाँ से आप यू का मान निकालोगे तो क्या आ जाएगा, ज़ीरो बटा फोर। ज़ीरो बटा फोर क्या होता है, ज़ीरो ही तो होता है ना। तो इसको आप क्या लिख सकते हो, ज़ीरो लिख सकते हो, ज़ीरो लिख सकते हो। और यहाँ से आपका यू का मान क्या हो जाएगा, माइनस टू आ जाएगा। तो अगर आप कह दो कि माना शून्यक जो हैं इस पी ऑफ एक्स के, यदि हम मान लें कि अल्फा कॉमा बीटा हो, तो हम कह सकते हैं कि अल्फा यहाँ पे ज़ीरो आ गया इसके बराबर और बीटा यहाँ पे क्या आ गया, माइनस टू के बराबर आ गया, ठीक है ना। तो यहाँ से हमारा फर्स्ट पार्ट जो Question में पुटअप किया गया था वो हमने सॉल्व कर लिया, शून्यकों को हमने ज्ञात कर लिया। नेक्स्ट पार्ट में हमारा क्या पूछा गया है कि शून्यक तथा इनके जो गुणांक हैं उनके बीच में जो संबंध है उसकी सत्यता की जांच करनी है। तो नेक्स्ट पार्ट में आप लिखोगे टू चेक, क्या लिखोगे, टू चेक लिखोगे और चेक में कहोगे कि दी गई, क्या लिखोगे, दी गई ये जो बहुपद है, it means P of x है, को यहाँ पे u दिया गया है तो आप p of x ना लेके p of u लिखो और यहाँ पे भी आप p of u लिखिएगा क्योंकि ये u वाले टर्म में दिया गया है। तो p of u को ए you square plus का बी you plus का c, अगर u में दिया गया है तो हमें x की जगह u u लेना पड़ेगा। तो इससे तुलना करने पर यदि आप इससे तुलना करोगे तो आपको क्या प्राप्त होगा, a का मान प्राप्त होगा, b का और c का मान प्राप्त होगा। तो u square यहाँ पे भी है, u square यहाँ पे भी है, मतलब a बराबर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। और b बराबर यहाँ पे भी u है, यहाँ पे भी u है, b बराबर क्या हो जाएगा, प्लस का एट आ जाएगा, मतलब एट आ गया। और c का पार्ट तो यहाँ पे है ही नहीं तो उसको शून्य मान लेंगे। अब आप लिखोगे चूंकि ये कैसा बहुपद है तो आप कहोगे द्विघात बहुपद है, और द्विघात बहुपद में चूंकि हम जानते हैं कि शून्यकों का जो जोड़ होता है वो माइनस बी बटा ए होता है और शून्यकों का जो गुणा होता है वो सी बटा ए के बराबर होता है। तो शून्यक क्या आया है हमारा, एक ज़ीरो आया, एक माइनस टू आया है, तो पहला ज़ीरो आ गया है और प्लस का बीटा कितना आ गया है, माइनस का टू, माइनस का टू लिख दीजिए, बराबर माइनस का बी कितना है तो आठ मिला है तो आठ लिखिए, बटा ए कितना है चार है तो यहाँ चार लिखिए। और अल्फा बीटा, अल्फा क्या है शून्य है और बीटा कितना है माइनस टू है, बराबर सी कितना है शून्य है, ए कितना है चार है। अब यहाँ पे प्लस माइनस करोगे तो ज़ीरो माइनस क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है, और बराबर यहाँ पे फोर टू ज़ा एट मतलब माइनस टू आ जाएगा। और यहाँ पे शून्य का किसी से भी मल्टीप्लाई करोगे शून्य आ जाएगा, और यहाँ पे शून्य का किसी से भी डिवाइड करोगे शून्य आएगा। अब ज़ीरो में से दो गया तो माइनस का दो ही आएगा, और यहाँ पे भी माइनस का दो है, यहाँ शून्य बराबर शून्य आ गया है, it means L H S is equals to यहाँ पे क्या आ गया है, आर एच एस आ गया है। और यहाँ पे भी हमारा लेफ्ट हैंड साइड किसके आ गया है, राइट हैंड साइड के आ गया है, तो हेंस चेक्ड लिख दीजिएगा। यहाँ पे क्या लिख दीजिएगा, हेंस चेक्ड लिख के चले आइएगा, क्योंकि हमारा लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट और राइट हैंड साइड वाला पार्ट बराबर है। इससे हम कह सकते हैं कि जो हमने शून्य ज्ञात किए हैं वो बिल्कुल सही हैं। इस प्रकार से हमने सत्यता की जांच कर ली है, चेकिंग कर ली है, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से हम नेक्स्ट टू पार्ट्स को भी क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। अब हम लिखेंगे कम और समझाएंगे ज़्यादा, ओके। तो हमारा फिफ्थ पार्ट जो है वो क्या कह रहा है कि टी स्क्वायर माइनस का फिफ्टीन ये हमारा दिया गया है। अब आप क्या करोगे, यहाँ पे भी आप नहीं तोड़ सकते, क्योंकि ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस सी जब होता था तो हम बी एक्स को तोड़ते थे। यहाँ पे टी स्क्वायर दिया गया है, it means अगर हम इस रूप में लिखें तो A T square plus B T plus सी होना चाहिए। अगर बी टी होता तब हम यहाँ पे तोड़ते, बी टी का पार्ट तो यहाँ पे दिया ही नहीं किया है, तो बी टी वाला पद यहाँ पे ना दिया होने के कारण हमें यहाँ पे कुछ और अप्लाई करना पड़ेगा। तो आप जानते हो कि टी स्क्वायर है मतलब ए स्क्वायर ले लो, ये क्या है, फिफ्टीन है, इट मीन्स कोई कांस्टेंट पार्ट है या हम ले सकते हैं सी, ठीक है ना, और यहाँ पे माइनस लिखा है। अगर हम यहाँ पे भी हम क्या कर दें, स्क्वायर कर दें, तो ये एक फॉर्मूला हो जाएगा ना, किसका फॉर्मूला हो जाएगा, A square minus B square का फॉर्मूला हो जाएगा। अगर आप इसको बी के रूप में लिख के चलो तो हमारा फॉर्मूला क्या बनता है, A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी होता है। होता है कि नहीं होता है, ठीक है ना, ये होता है। तो हम हम इसी को क्या करेंगे, यहाँ पे अप्लाई करेंगे। लेकिन यहाँ पे हमारा 15 है, कोई स्क्वायर तो है नहीं, तो इसको हम स्क्वायर कैसे बनाएं, तो आप क्या लिखो, टी स्क्वायर इसको जस का तस लिखो, माइनस का। अगर हम 15 को कह दें कि हम रूट फिफ्टीन गुणा रूट फिफ्टीन लिख सकते हैं कि नहीं, रूट का मतलब क्या होता है, 15 की पावर एक बटा दो गुणे 15 की पावर एक बटा दो। अब आपको पता है यदि बेस मतलब आधार समान होता है तो हमारी जो घातें होती हैं वो आपस में जुड़ जाती हैं। इट मीन्स एक बटा दो प्लस एक बटा दो। अब आप इसमें यहाँ पे एलसीएम लोगे तो दो आएगा और एक प्लस एक आएगा। इट मीन्स पंद्रह की पावर दो बटा दो, दो से दो कैंसिल, मतलब पंद्रह के ही तो बराबर आया रूट फिफ्टीन। और रूट फिफ्टीन किसके बराबर आ गया, पंद्रह के बराबर आ गया। इट मीन्स हम कह सकते हैं पंद्रह को root fifteen into root fifteen लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आप जब root fifteen into root fifteen लिखोगे तो क्या हम T square minus root fifteen का स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं? क्यों नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं भाई। अब यहाँ पे हम T square minus root fifteen के स्क्वायर में फॉर्मूला लगा देंगे, किसका, A square minus B square का। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टी प्लस ए की जगह टी हो जाएगा और बी की जगह क्या आएगा, रूट फिफ्टीन आ जाएगा। टी प्लस रूट फिफ्टीन आ जाएगा और टी माइनस रूट फिफ्टीन आ जाएगा। ये हमारा क्या हो गया, एक बहुपद हो गया, ठीक है ना, जिसको हमने दो भागों में तोड़ दिया। अब इसके हमें शून्य ज्ञात करने हैं तो जीरो के बराबर कर देंगे। तो टी प्लस रूट फिफ्टीन को यदि जीरो के बराबर कर दो और टी माइनस रूट फिफ्टीन को भी जीरो के बराबर कर दो, तो इसको जीरो के बराबर करोगे तो टी बराबर माइनस का रूट फिफ्टीन आएगा और इसको जीरो के बराबर करोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस यहाँ पे उधर जाएगा प्लस का रूट फिफ्टीन आ जाएगा। तो यदि आपने क्या कर दिया, शून्यक जो माने माना जो आपने शून्यक अगर अल्फा कामा बीटा माना तो यहाँ पर आपका अल्फा क्या आ जाएगा, माइनस का रूट फिफ्टीन आ जाएगा और बीटा क्या आ जाएगा, ये प्लस का रूट फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर नेक्स्ट हम स्टेप को यहाँ पे लिख दे रहे हैं। नेक्स्ट हमारा स्टेप जो होगा टू चेक का होगा।
क्यों? क्योंकि हमने शून्य ज्ञात कर लिए। पहले स्टेप में हमें शून्य ज्ञात करना था, अब हमें सत्यता की जांच करनी है। तो टू चेक की हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे कि दी गई जो बहुपद है, तो यहाँ पे लिखेंगे पी ऑफ टी लिखेंगे, इसकी तुलना किससे करने पर, तो आप लिखोगे ए टी स्क्वायर, टी के रूप में हमें है तो टी के रूप में यहाँ पे भी लेके चलेंगे, तो ए टी स्क्वायर प्लस का बी टी प्लस का सी से तुलना करने पर, ठीक है ना। यहाँ पे यदि आप इससे इसकी तुलना करोगे तो टी स्क्वायर टी स्क्वायर मिल रहा है, मतलब ए बराबर आपका वन मिल जा रहा है, बी बराबर यहाँ पे टी का पद तो है ही नहीं, तो बी बराबर क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। सी का क्या हो जाएगा, सी का क्या हो जाएगा, ये माइनस का पंद्रह हो जाएगा, सी बराबर माइनस का पंद्रह हो जाएगा, ठीक है ना। अब आप लिखोगे, चूंकि ये जो बहुपद है वो हमारा द्विघात है, it means हमें पता है कि द्विघात बहुपद में शून्यकों का जोड़ माइनस बी बटा ए होता है और इनका जो गुणनफल होता है वो सी बटा ए के बराबर होता है। अल्फा बीटा की वैल्यू पुट करिए और गुणांकों की वैल्यू पुट करिए। अल्फा का मान कितना आया, माइनस रूट फिफ्टीन आया है और प्लस का बीटा का मान प्लस का रूट फिफ्टीन आया है और बराबर माइनस रखिए, बी का मान शून्य है सो शून्य बटा और ए का मान कितना है, वन है, और अल्फा का मान कितना आया, माइनस रूट फिफ्टीन आया है इंटू बीटा का मान रूट फिफ्टीन आया बराबर सी का मान माइनस का पंद्रह आया है और बटे ए का मान कितना आया, वन आया है। प्लस का रूट फिफ्टीन माइनस का root fifteen, plus minus minus, एक ही चीज़ को हम माइनस करेंगे तो शून्य आ जाएगा और शून्य का वन से किसी से भी डिवाइड करोगे शून्य ही आएगा। और वही चीज़ है, पंद्रह को हम root fifteen into root fifteen लिख सकते हैं, तो क्या root fifteen into root fifteen को पंद्रह नहीं लिख सकते हैं? एग्जैक्टली लिख सकते हैं, माइनस है तो माइनस कर दिया और बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का फिफ्टीन। यहाँ पे हमारा L H S is equals to R H S आ गया और यहाँ पे भी हमारा L H S is equals to क्या आ गया, आर एच एस आ गया। हेंस क्या कर दीजिएगा, चेक्ड डाल दीजिएगा। तो इस प्रकार से आपने सत्यता की जांच कर दी कि आपने जो भी शून्यक निकाले हैं वो बिल्कुल सही निकाले हैं, ठीक है ना। इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट पार्ट हमारा है सिक्स्थ पार्ट। सिक्स्थ पार्ट में हमारा क्या क्वेश्चन पुटअप किया गया है कि थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस का फोर, इसको आपको अब क्या करना पड़ेगा, स्प्लिट करना पड़ेगा दो भागों में। ऐसे दो भागों में तोड़िए जिनका गुणा करने पर आपका किसके बराबर आ जाए, माइनस का फोर गुणे थ्री एक्स स्क्वायर के बराबर आ जाए। It means four three ज़ा ट्वेल्व, वो भी माइनस का और एक्स स्क्वायर इस भाग में टूट जाए। तो सबसे पहले हम एक्स स्क्वायर को तोड़ेंगे, एक एक्स इसको देंगे, एक एक्स इसको देंगे। अब हम क्या करेंगे, बारह को तोड़ेंगे, ठीक है ना। हमें यहाँ पे क्या लाना है, गुणांक जो हमें लाना है एक लाना है। एक कैसे ले आएंगे, यदि बारह को इसी चार और तीन में तोड़ दें, चार और तीन में तोड़ दें और इसको अगर माइनस करें तो एक आएगा कि नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। यहाँ पे आपको क्या लाना है, माइनस लाना है। अब आप यहाँ पे माइनस लिखोगे कि यहाँ पे माइनस लिखोगे, ऐसी जगह लिखो जहाँ पे प्लस माइनस करने पे हमारा यहाँ पे माइनस आना चाहिए। अगर हम यहाँ माइनस करते हैं तो चार एक्स माइनस थ्री एक्स कितना आएगा, एक्स बचेगा, प्लस प्लस का आएगा कि माइनस का, तो प्लस का आएगा, जबकि हमें क्या लाना, माइनस का एक्स लाना। इस वजह से हम यहाँ पे माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पे प्लस का रखेंगे। तो यहाँ से मल्टीप्लिकेशन करने में माइनस ट्वेल्व एक्स भी सेटिस्फाइड हो रहा है और इसको प्लस माइनस करने पर भी माइनस का एक्स आ रहा है। It means ये भी कंडीशन सेटिस्फाइड, ये भी कंडीशन सेटिस्फाइड। इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, इसको हम किस रूप में तोड़ दिए, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स और प्लस का क्या हो गया, थ्री एक्स, और यहाँ पे क्या है, माइनस का फोर जस का दस हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, कॉमन लेना स्टार्ट करेंगे। यहाँ से एक्स कॉमन आएगा, थ्री माइनस क्या हो जाएगा, सॉरी थ्री एक्स आएगा, क्या आएगा, three x, three x minus का क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। यहाँ पे हमें यही बताने के लिए क्या हो जाएगा, वन कॉमन लेंगे और थ्री एक्स माइनस का फोर हो जाएगा। अब हम यहाँ से इस पूरे टर्म से कॉमन लेना स्टार्ट करेंगे तो three x minus four common हो जाएगा, बचेगा क्या, यहाँ से एक्स बचेगा और यहाँ से क्या बचेगा, वन बचेगा। अब ये हमारा क्या आ गया, बहुपद को हमने इस रूप में तोड़ दिया। शून्यकों को ज्ञात करने के लिए इसको हम जीरो को बराबर करना पड़ेगा। अब थ्री एक्स माइनस फोर को यदि हम जीरो के बराबर करेंगे और एक्स प्लस वन को जीरो के बराबर करेंगे, इसको जीरो के बराबर करेंगे तो एक्स का मान क्या आ जाएगा, माइनस फोर है, उधर जाएगा प्लस का फोर और बटे में क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। यहाँ पे एक्स is equals to क्या हो जाएगा, प्लस वन है तो माइनस का वन आ जाएगा। तो अगर हम मान लें, माना शून्यक जो हैं वो हमारे क्या हैं, अल्फा कॉमा बीटा है, क्या है, अल्फा कॉमा बीटा है, तो हमारा अल्फा का मान फोर डिवाइडेड बाय थ्री आ जाएगा और बीटा का मान माइनस का वन आ जाएगा। तो इस प्रकार से हमने एक पार्ट क्या कर लिया, सॉल्व कर लिया, शून्य ज्ञात कर लिए। अब हम क्या करेंगे, टू चेक की हेडिंग डालेंगे। अब हमें सत्यता की जांच करनी है, तो आप लिखोगे कि दिया गया बहुपद जो है पी ऑफ एक्स जो है, इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले a x square plus b x plus c से क्या करेंगे, तुलना करेंगे। यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो ए बराबर क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। बी एक्स यहाँ पे है, यहाँ पे माइनस का एक्स है, तो बी का मान क्या आ जाएगा, एक्स एक्स है, तो बी का मान माइनस का वन आ जाएगा। और सी का मान क्या हो जाएगा, यहाँ प्लस का सी है, यहाँ माइनस का फोर है, तो सी का मान माइनस का फोर आ जाएगा। अब हमें पता है कि ये द्विघात बहुपद है, तो हमें पता है कि चूंकि द्विघात बहुपद में शून्यकों का जो जोड़ होता है वो माइनस बी बटा ए होता है और शून्यकों का जो गुणनफल होता है वो सी बटा ए के बराबर होता है। अब इसी के हम क्या करेंगे, बराबर करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे अब हम यहाँ से क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो अल्फा का मान आप यहाँ पे पुट करोगे तो अल्फा का मान हमारा कितना आया है, फोर डिवाइडेड बाय थ्री आया है, तो फोर डिवाइडेड बाय थ्री लिखिए, प्लस का बीटा का मान कितना आया है, तो माइनस का क्या आया है, वन आया है, बराबर माइनस का क्या करिए, बी, बी का मान कितना है, माइनस का वन है, और ए का मान कितना है, थ्री है, और अल्फा बीटा हमारा कितना है, तो अल्फा का मान four divided by three into beta का मान माइनस का वन बराबर क्या हो जाएगा, सी बटा ए है, तो सी का मान माइनस का क्या है, फोर है, और ए का मान कितना है, तो थ्री है। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, तो four divided by three plus minus minus का वन बराबर माइनस माइनस प्लस एक बटा तीन और यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस का लगेगा और फोर डिवाइडेड बाय थ्री, और यहाँ पे minus four divided by three है ही। तो यहाँ एलसीएम लोगे तो क्या आएगा, थ्री आ जाएगा। थ्री से थ्री का डिवाइड वन और वन का फोर से मल्टीप्लाई फोर आ जाएगा। माइनस का वन से थ्री का डिवाइड थ्री, थ्री का वन से मल्टीप्लाई थ्री आ जाएगा। तो बराबर वन डिवाइडेड बाय थ्री कर दो। यहाँ पे आपका L H S is equals to क्या आ गया है, आर एच एस आ ही गया है। और यहाँ पे भी फोर माइनस थ्री करोगे तो वन आएगा और वन डिवाइडेड बाय थ्री आ जाएगा। यहाँ पे भी वन डिवाइडेड बाय थ्री, यहाँ पे भी आपका L H S is equals to क्या आ गया, आर एच एस क्या आ गया। तो हेंस क्या कर दोगे, चेक्ड लिख के आप चले आओगे। तो इस प्रकार से आपने ये चेक कर लिया कि जो भी आपने शून्य ज्ञात किए हैं वो बिल्कुल सही हैं। तो इस प्रकार से आपने Exercise 2.2 के फर्स्ट Question के छः के छः पार्टों को आपने दो लेक्चर में सॉल्व कर लिया है। ओके, तो अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में Exercise 2.2 के सेकंड Question को अटेम्प्ट करेंगे। आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी क्लास पसंद आई हो तो आप अपने चैनल PARIKSHA गाँव को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक कर दीजिए और शेयर जरूर करिएगा। Okay, thank you.